नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हॉस्पिटल में कई तरह का ऐसे टर्म होता है जो कि शॉर्ट फॉर्म में लिखा होता है, उसका फुल फॉर्म के बारे में जानेंगे इस वीडियो में, उसका क्या मतलब होता है जानेंगे। दोस्तों, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। तो पहले हम जानेंगे OPD के बारे में। OPD का फुल फॉर्म होता है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट। इसमें क्या होता है कि पेशेंट आता है, डॉक्टर को दिखाता है, उसके बाद घर जाता है फिर से। इसमें पेशेंट एडमिशन नहीं होता है, हॉस्पिटल में नहीं रहता है। मतलब कि आपको जैसे सर्दी जुकाम बुखार हुआ है तब आएंगे आप हॉस्पिटल को और डॉक्टर को दिखाने के बाद फिर से घर जाएंगे, उसको कहा जाता है OPD. नेक्स्ट हम जानेंगे IPD के बारे में। इसका फुल फॉर्म होता है इंडोर पेशेंट डिपार्टमेंट। मतलब होता है कोई पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिशन है, मतलब कि एडमिट है, उसको कहा जाता है IPD पेशेंट। कि किसी पेशेंट का ऑपरेशन हुआ है या बुखार हुआ है कई दिनों से वो हॉस्पिटल में एडमिशन है, उसको कहा जाता है IPD पेशेंट। हम नेक्स्ट जानेंगे ICU के बारे में। ICU का फुल फॉर्म आपको पता ही होगा। ICU का फुल फॉर्म होता है intensive care unit. Friends, ICU में रखा जाता है कोई पेशेंट है बहुत ही ज़्यादा सीरियस है, इमरजेंसी कंडीशन में है या उसको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है या कोई पॉइजनिंग पेशेंट है, तो इन इस तरह का पेशेंट को ICU में रखा जाता है। और कोई पेशेंट है जो कि खुद से श्वास नहीं ले पा रहा है, उसको वेंटिलेटर में रखा जाता है, उसको कहा जाता है ICU. का फुल फॉर्म होता है हाई डिपेंडेंसी यूनिट। रखा जाता है जो पेशेंट ICU से ठीक होने के बाद निकलता है उसको HDU में रखा जाता है। और कोई पेशेंट का मॉनिटरिंग किया जा रहा है तो उसको भी HDU में रखा जाता है। मतलब कि ICU में पूरा इमरजेंसी पेशेंट को रखा जाता है और थोड़ा जो अच्छा होता है उसको HDU में रखा जाता है। SICU का फुल फॉर्म होता है सर्जिकल इंटेंसिव केयर यूनिट। रखा जाता है कोई पेशेंट का ऑपरेशन हुआ है, उसके बाद पेशेंट सीरियस है तब उस कंडीशन में रखा जाता है SICU में। उसके बाद हम जानेंगे NICU का full form neonatal intensive care unit. इसमें क्या होता है कि छोटे-छोटे बच्चों को रखा जाता है, जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं उनको रखा जाता है। कोई बच्चा है कि टाइम से पहले डिलीवरी हो गया तो उसको NICU में रखा जाता है। या कोई बच्चा है कि डिलीवरी के बाद बहुत ज़्यादा सीरियस हो गया तो उस टाइप का बच्चा को रखा जाता है NICU में। उसके बाद होता है PICU, paediatric intensive care unit. इसमें क्या होता है कि जो एक साल से लेकर बड़े बच्चे होते हैं, एक साल से दस साल के बीच में उनको रखा जाता है। वो बेबी सीरियस हो जाने से उसको रखा जा, रखा जाता है PICU में। नेक्स्ट जानेंगे वार्ड के बारे में। वार्ड में जनरल पेशेंट रहते हैं, किसी को फीवर हो गया, बुखार हो गया या कोई पेशेंट ICU HDU से बाहर निकलने के बाद उस पेशेंट को वार्ड में रखा जाता है। बात हम जानेंगे labor room के बारे में। labor room में जिसमें कि नॉर्मल डिलीवरी किया जाता है उसको कहा जाता है labor room. जिस जगह पे बेबी का बर्थ होता है उसको कहा जाता है labor room.
नॉर्मल डिलीवरी को ही लेबर कहा जाता है और जो सिजरियन होता है जिसमें कि काट के बच्चा को निकाला जाता है उसको labor room नहीं कहा जाता है, वो OT में होता है, operation theater में वो वाला होता है। लेकिन जो नॉर्मल डिलीवरी होता है उसको labor room में किया जाता है। उसके बाद हम जानेंगे operation theater के बारे में, जिसको कि OT कहा जाता है। उस जगह पे सभी प्रकार का ऑपरेशन होता है, उसको कहा जाता है operation theater या OT. हम जानेंगे लास्ट में ट्रॉमा सेंटर के बारे में। ट्रॉमा सेंटर में क्या होता है कि जो एक्सीडेंट हो गया, कोई व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा चोट लगा है, बहुत ही ज़्यादा सीरियस है पेशेंट, तो उसको कहा जाता है ट्रॉमा सेंटर। फ्रेंड्स, यह था आज का वीडियो। आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर से एक लाइक करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया।